दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास sbi का खाता है और आप चाहते हैं कि अपने खाते का जो एटीएम कार्ड है या डेबिट कार्ड है उसका online पिन कैसे जनरेट किया जाता है, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए और आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस मिलने वाला है, वो भी घर बैठे ऑनलाइन आप जनरेट कर सकते हैं। ना ही किसी एटीएम पे जाना है, ना ही किसी ब्रांच में जाना है। तो सबसे पहले आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है online S B I dot com. ऐसा सर्च करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का पेज आएगा। तो यहाँ पे आप लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से कंटिन्यू टू लॉगिन पे आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे, इस पेज का लिंक मैं आपको नीचे डायरेक्ट दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, डायरेक्ट आप इसी पेज पे आ सकते हैं। तो internet banking का जो है आप अपना यहाँ पे यूज़र नेम इंटर करेंगे, उसके बाद पासवर्ड यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं E three Y six eight, इस कैप्चा बदलते रहता है, तो ये जो कैप्चा है यहाँ पे आपको इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा देने के बाद आपको लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप लॉगिन बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे वन टाइम पासवर्ड, पहले ये ऑप्शन नहीं था, अब लागू कर दिया गया है जैसे ही सिक्योरिटी पर्पस के लिए। तो यहाँ पे आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पे आपको इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। ओटीपी इंटर कर चुके हैं तो सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। तो ऐसा करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका अकाउंट जो है ऑफिशियली तरीके से खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपका नाम भी दिखेगा। तो यहाँ पे आपको ये जो थ्री लाइन आपको दिख रहा है sbi online के जस्ट नीचे में ऊपर में, तो यहाँ पे देखिए थ्री लाइन पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ई सर्विस, तो यहीं पे आपको क्लिक करना है। ई सर्विस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये प्रोसेस खुल जाएगा। तो यहाँ पे बहुत सारा आपको ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको online pin ATM card का sbi का जनरेट करने के लिए यहाँ पे एटीएम कार्ड सर्विस पे आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारा यहाँ पे भी आपको ऑप्शन खुल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए नीचे में लिखा हुआ atm pin generate, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे इस वाले ऑप्शन पे। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पे यूजिंग वन टाइम प्रोफाइल से आप कर सकते हैं या नहीं तो ओटीपी से कर सकते हैं। तो चलिए हमको ज़्यादा आसानी रहेगा ओटीपी के ही माध्यम से। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे ओटीपी वाले ऑप्शन पे, यहाँ पे वन टाइम पासवर्ड आएगा फिर से। तो चलिए हम यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। ओटीपी देने के बाद यहाँ पे देखिए कुछ डिटेल आपको दिया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका जो डेबिट कार्ड है कौन सा है वो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर दिए, उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो ऐसा करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलता है। तो यहाँ पे कहता है कि enter first two digit of your पिन। तो यहाँ पे आपको कोई सा भी दो डिजिट का यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे कोई सा भी दो डिजिट का यहाँ पे पिन सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद अपने मन से सिलेक्ट करना है। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो ऐसा करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे देखिए enter four digit of new pin, enter first two digit create by you follow by the digit sent your through SMS. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर आप यहाँ पे जो दो डिजिट आप सेलेक्ट किए हैं पहले वो आप इंटर कीजिए। वो इंटर करने के बाद जो आपको मैसेज में दो डिजिट गया है उसके बाद वो आपको यहाँ पे देना है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं, मेरे मैसेज में दो डिजिट आया है। तो यहाँ पे देखिए मेरे मैसेज में देखिए यहाँ पे दो डिजिट आया है। तो यहीं पे हम इसको हम वहाँ पे इंटर करेंगे। सबसे पहले जो आप दो डिजिट सेलेक्ट किए हैं वही आपको यहाँ पे इंटर करना है। उसके बाद जो मैसेज में आया है वो इंटर करना है। ऐसा करने के बाद आप सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए new ATM pin number has been update successful. तो यहाँ पे आपका जो है एटीएम कार्ड का यानी कि SBI ATM debit card का पिन सक्सेसफुल हो चुका है। तो यहीं पे थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है। तो जो भी आप क्रिएट किए हैं दो डिजिट का पिन वो आपको पहले इंटर करना है। उसके बाद जो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे दो डिजिट का आया है उसको इंटर करना है। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो ये बहुत ही आसान तरीके है, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को जो है लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी व्यक्ति को मदद हो सके। जय।